Hello traders, welcome back to my channel. चलो देख लेते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में क्या व्यूज बन रहे हैं और कल कौन से स्टॉक्स हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो निफ्टी का डेली का चार्ट लगा हुआ है और प्रीवियस वीक के हम कह सकते हैं कि वीकेंड तक हमें लग रहा था कि मार्केट बहुत ही अच्छा पॉजिटिव है और यहाँ पर से हमें और भी ऊपर के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। पर अगर आप देखोगे तो हमने बोला था कि 18,000 एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस होने वाला है जहां पर से एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। पर अगर आप थोड़ा सा पूरा स्ट्रक्चर अभी देखोगे तो ये मुझे एक बियरिश स्ट्रक्चर लग रहा है। अभी क्यों मैं आपको यहाँ पर पूरा analysis बताने वाला हूँ। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो प्राइस जो है वो क्या कर रहा है, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन थी, रेजिस्टेंस वाली ट्रेंड लाइन, जहां पर प्राइस बार बार रेजिस्टेंस लेके नीचे गिर रहा था। और अभी इस टाइम अगर आप देखोगे तो प्राइस ने इसका अच्छा सा ब्रेकआउट कर दिया। यहाँ पर कोई अच्छे हम कह सकते हैं कि एक पॉजिटिव, एक स्ट्रेंथ वाली कैंडल, ग्रीन कैंडल नहीं बनी। यहाँ पर से प्राइस नीचे आया और ये एक फेक ब्रेकआउट हो गया। थोड़ा सा मैं यहाँ पर जूम इन कर देता हूँ, आपको अच्छे से दिख जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं प्राइस ने इसका ब्रेकआउट कर दिया। ये ब्रेकआउट फेक ब्रेकआउट निकल गया, प्राइस नीचे आया, प्राइस यहाँ पर रीटेस्ट कर रहा है और रीटेस्ट के टाइम पे प्राइस यहाँ पर एक इनसाइड बार कैंडलस्टिक पैटर्न बना रहा है। और जिस तरीके से ग्लोबल मार्केट्स ने फ्राइडे को क्लोजिंग दी है, अगर हम थोड़ा सा यहाँ पर ग्लोबल मार्केट्स देखेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि पूरे ग्लोबल मार्केट्स यहाँ पर बहुत ही ज्यादा निगेटिव में क्लोज हुए। यहाँ पर Dow Jones minus three percent, Nasdaq minus four percent close हुआ है और यहाँ पर एस जी एक्स निफ्टी भी यहाँ पर minus one point two seven percent पे यहाँ पर क्लोजिंग दिया है। इसी वजह से पूरा यहाँ पर ग्लोबल मार्केट्स निगेटिव लग रहा है। इसी वजह से बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी हो सकती है कि हमारा मार्केट भी यहाँ पर गैप डाउन खुले। फिर भी मैं आपको यहाँ पर सिंपल बताना चाहता हूँ, इस वाले लेवल का भी यहाँ पर फेक ब्रेकआउट हुआ है, फिर भी मुझे मार्केट बुलिश है कब तक, जब तक प्राइस 17,350 के ऊपर है। अभी ये लेवल मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप यहाँ पर भी देख सकते हो कि जब प्राइस इस वाले लेवल पे आया था, प्राइस को ऊपर से रिजेक्शन मिल रहा था, बट प्राइस ने इसका ब्रेकआउट कर दिया। और अभी भी अगर आप देखोगे तो प्रीवियस डे मतलब 23 अगस्त की अगर आप यहाँ पर कैंडल देखोगे तो प्राइस ने एग्जैक्टली यहीं पर सपोर्ट लिया था। 15 मिनट में ये प्राइस एक्शन हम यहाँ पर थोड़ा सा डिफाइन करने वाले, बट अगर आप देखोगे तो 17,350 मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है और ये एक मार्केट प्रोफाइल का लेवल है। प्रीवियसली भी आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर प्राइस ने रेजिस्टेंस लिया था, प्राइस ने रेजिस्टेंस लिया था और यहाँ पर भी प्राइस ने बहुत ही अच्छी एक्टिविटी दिखाई दी। इसी वजह से ये एक ईयरली इंपॉर्टेंट मार्केट प्रोफाइल का लेवल है।
इसी वजह से जब तक प्राइस इस लेवल के ऊपर है मेरे लिए प्राइस बुलिश है, बट अगर प्राइस इस लेवल के नीचे ओपन हो रहा है या फिर रेंज में ओपन होके इस वाले लेवल को ब्रेक डाउन कर रहा है तो मेरे लिए प्राइस बियरिश होने वाली है। ठीक है, अभी अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ये ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट है, पर अगर हम यहाँ पर इंट्राडे की बात करें तो मैं यहाँ पर डायरेक्टली आपको अभी ट्रेड तो नहीं बता सकता जो कि मैं नॉर्मली करता हूँ, क्योंकि ग्लोबल मार्केट्स यहाँ पर बहुत ही ज्यादा निगेटिव में क्लोज हुए तो हमें पता नहीं है कि मार्केट कहाँ पर ओपन होगा। फिर भी मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स बताना चाहता हूँ। अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे और मैं जो बोल रहा था आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस ने यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट भी लिया है, बहुत बड़ी ग्रीन कैंडल भी बनी है। इसी वजह से इस वाले कैंडल का bottom as a important support का काम करने वाला है और ये एक मार्केट प्रोफाइल का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है ही। प्लस अगर हम यहाँ पर फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लेंगे और ये जो यहाँ पर पुल बैक लगा था इसको हम बॉटम से लेके टॉप तक लगाएंगे तो डाउन साइड के इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स हमें मिल जाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हो कि 1.272, 1.272 भी हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। इसे अगर हम यहाँ पर एक्सटेंड करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस ने यहाँ पर बहुत बार सपोर्ट लिया हुआ है। इसी वजह से ये स्ट्रक्चरल लेवल प्लस ये फिबोनाची का लेवल मिल के यहाँ पर सपोर्ट का क्लस्टर बनाएंगे और ये 17,250 का लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाला है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा 1.618 जिसका लेवल आ रहा है लगभग 17,100 का लेवल। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स होने वाले हैं। अभी हमें पता नहीं है कि मार्केट कहाँ पर ओपन होगा, बट ये तीन लेवल्स को हम यहाँ पर कंसिडर कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गया पूरा हमारा analysis निफ्टी का। मैं डिटेल में तो ट्रेड्स नहीं बता सकता क्योंकि हमें पता नहीं है मार्केट कहाँ पर ओपन कर रहा है, बहुत बड़ा गैप अप हो जाएगा तो ये ट्रेड्स काम नहीं करेंगे। ठीक है, इस वजह से ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स है। अभी हम यहाँ पर से बैंक निफ्टी की तरफ चलते हैं। तो बैंक निफ्टी में भी अगर हम यहाँ पर से डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो हमने यहाँ पर क्या डिस्कस किया था कि प्राइस अपने बहुत ही इंपॉर्टेंट स्विंग हाई पे पहुंच चुका है और प्राइस यहाँ पर से रिजेक्शन ले रहा था। आप यहाँ पर भी देख सकते हो कि सिमिलर प्राइस एक्शन यहाँ पर भी दिख रहा है। प्राइस ने यहाँ पर फेक ब्रेकआउट किया, फिर से प्राइस नीचे आया और प्राइस ने यहाँ पर रीटेस्ट कर रहा है अपने प्रीवियस स्विंग हाई को और प्राइस यहाँ पर एक इनसाइड बार कैंडलस्टिक पैटर्न बना रहा है। और बैंक निफ्टी भी यहाँ पर गैप डाउन ओपन हो सकता है क्योंकि ग्लोबल मार्केट्स की वजह से। अभी यहाँ पर भी एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, आप यहाँ पर देख सकते हो कि 38,187 का लेवल मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाला है। जब तक प्राइस इस लेवल के ऊपर है मेरे लिए प्राइस बुलिश है डेली टाइम फ्रेम में। ठीक है, और अगर आप देखोगे तो प्राइस जब इस वाले लेवल पे आ रहा था तब भी प्राइस को ऊपर से रिजेक्शन मिल रहा था। प्राइस ने बहुत स्ट्रगल किया इस वाले लेवल को ब्रेकआउट करने के लिए और जब प्राइस ने इसका ब्रेकआउट कर दिया, प्राइस यहाँ पर रीटेस्ट के लिए भी आ रहा था। यहाँ पर भी 15 मिनट टाइम फ्रेम में बहुत ही अच्छा प्राइस एक्शन बन रहा है।
पर फिर से प्राइस यहाँ पर जाने के बाद में रिजेक्शन ले रहा है, मतलब अपने प्रीवियस स्विंग हाई पे ये सस्टेन नहीं कर पा रहा है। ठीक है, तो आपको पता चल गया कि 38,187 हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है और ये ईयरली मार्केट प्रोफाइल का लेवल है। ठीक है, अभी अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि इस वाले प्राइस एक्शन के बारे में बात कर रहा था। प्राइस यहाँ पर नीचे ओपन हुआ, फिर भी प्राइस ऊपर आया और यहाँ पर एग्जैक्टली एक रिटेस्ट किया, डबल बॉटम पैटर्न बनाया और यहाँ पर से हमें ये बुलिश रैली देखने को मिली है। ठीक है, और अभी अगर हमें यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स ढूंढने हैं तो एक तो सपोर्ट आपको यहाँ पर से मिल गया, तो दूसरे सपोर्ट हमें सिंपल फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लेना है, यहाँ पर एकदम बॉटम से लेके टॉप तक लगाना है और ये जो लेवल्स हमें मिल जाएंगे ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाले हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो कि 1.272 का लेवल, अगर ये लेवल हम यहाँ पर इस तरीके से आगे एक्सटेंड करेंगे तो प्राइस ने प्रीवियसली भी यहाँ पर सपोर्ट लिया हुआ था, इसी वजह से ये एक हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर प्राइस ये भी लेवल ब्रेक कर देता है तो इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा 1.618 का, विच इज 37,000 का लेवल। 37,000 का एक साइकोलॉजिकल भी लेवल है और यहाँ पर फिबोनाची का भी लेवल है, इसी वजह से यहाँ पर सपोर्ट का क्लस्टर बन रहा है। तो ये फर्स्ट लेवल, सेकेंड लेवल और ये थर्ड लेवल, ये तीन लेवल्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स का काम करने वाले। यहाँ पर रेजिस्टेंस क्यों नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि सिंपल अगर आपको पता होगा अगर प्राइस इन लेवल के नीचे ओपन हो रहा है तो प्राइस यहाँ पर पुल बैक लेके नीचे गिर सकता है, तो उसी टाइप हम यहाँ पर कंसिडर कर सकते हैं। और अगर हमें बाय जाना है, इन लेवल पे बाइंग करनी है, तो मैं सिंपल बताना चाहता हूँ कि एक प्राइस एक्शन का वेट कीजिए। अगर प्राइस हमारे ईयरली मार्केट प्रोफाइल के लेवल पे आ रहा है तो यहाँ पर कुछ रिवर्सल पैटर्न बनने दीजिए, देन हम यहाँ पर बाय कर सकते हैं। अगर 1.272 पे आ रहा है तो हम यहाँ पर थोड़ा सा प्राइस एक्शन का वेट करना है, देन यहाँ पर करना है। पर अगर प्राइस इसको ब्रेक डाउन कर रहा है और कोई भी यहाँ पर निगेटिव कैंडल बन रही है तो हम यहाँ पर से डायरेक्टली शॉर्ट कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट आप देख सकते हो कि मोमेंटम यहाँ पर बियरिश बना रहा है, बट जब तक 38,187 के ऊपर है हमारे लिए मार्केट बुलिश है। ठीक है, डेली टाइम फ्रेम में तो ये पूरा पूरा analysis यहाँ पर बन रहा है मेरा निफ्टी और बैंक निफ्टी का। स्टॉक्स यहाँ पर आपके साथ शेयर नहीं कर रहा हूँ क्योंकि बहुत बड़ा गैप डाउन हो जाएगा तो यहाँ पर सेटअप्स काम नहीं करेंगे। लाइव मार्केट में अगर कुछ मिलता है तो मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। ठीक है, तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। होप है कि आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ तो सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ trading के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.